नमस्कार, मैं शबीना परवीन और आप सभी देख रहे हैं मेरे साथ Bharat Media. Jananayak Chandrashekhar विश्वविद्यालय में पांचवें दीक्षांत समारोह का हुआ आयोजन। चौबीस हजार आठ सौ दो विद्यार्थियों को मिली उपाधि। बेटियों को एच पी वी वैक्सीन जरूर लगवाएं। लड़कियां लड़कों से कई क्षेत्र में आगे नजर आ रही। राज्यपाल, उच्च शिक्षा ग्रहण करने का लाभ क्या जब युवा बुराई को खुद से दूर नहीं रख सकते। राज्यपाल आनन्दी बेन पटेल। दीक्षांत का अर्थ शिक्षा का अंत होना नहीं, अर्जित शिक्षा को कम क्षेत्र में उतारने का संकल्प लेता है। श्रीमती पटेल। खबर जनपद बलिया से। Jananayak Chandrashekhar विश्वविद्यालय के पांचवें दीक्षांत समारोह का आयोजन कुलाधिपति आनन्दी बेन पटेल की अध्यक्षता में रविवार को विश्वविद्यालय परिसर में दीक्षांत मंडप में हुआ। इसमें कुल चौबीस हजार आठ सौ दो विद्यार्थियों ने उपाधि प्राप्त किया, जिसमें इसमें स्नातक स्तर के इक्कीस हजार तीन सौ बहत्तर व स्नातकोत्तर स्तर के तीन हजार चार सौ तीस विद्यार्थी शामिल हैं। इसमें तेरह हजार तीन सौ सैतालीस छात्राएं व ग्यारह हजार चार सौ चौवन छात्र हैं। राज्यपाल ने अड़तीस विद्यार्थियों को स्वर्ण पदक दिया, जिसमें बारह छात्र व छब्बीस छात्राएं थीं। राज्यपाल ने सभी विद्यार्थियों को शुभकामनाएं दी। राज्यपाल श्रीमती पटेल ने विद्यार्थियों से कहा कि दीक्षांत का अर्थ शिक्षा का अंत होना नहीं, बल्कि एक ऐसा पड़ाव है जहां विद्यार्थी अपनी अर्जित शिक्षा को कम क्षेत्र में उतारने का संकल्प लेता है। किसी भी समाज और राष्ट्र की प्रगति में सबसे सशक्त माध्यम शिक्षा ही है। मुझे विश्वास है कि अपने इस विश्वविद्यालय से जो शिक्षा ग्रहण की है वह आपके जीवन पथ को आलोकित करेगी। उन्होंने कहा कि शिक्षा राजनीतिक, प्रशासन, खेल और कला आदि कोई भी ऐसा क्षेत्र नहीं बचा है जहां बेटियां अपनी प्रतिभा का लोहा न मनवा रही हों। ये प्रत्येक क्षेत्र में लड़कों की ना सिर्फ बराबरी कर रही हैं, बल्कि कई क्षेत्रों में ये लड़के से आगे नजर आ रही हैं। सरकार ने महिला सशक्तिकरण के लिए तमाम योजनाएं चलाई, लड़कियों को भी मौका मिला तो परिणाम लाकर दिखा भी दिया। उन्होंने कहा कि हम सबको अपने मौलिक कर्तव्यों को जानना चाहिए और उसका निर्वहन करना चाहिए। युवा पीढ़ी को भी मूल कर्तव्यों का ज्ञान कराया जाना अति आवश्यक है। युवाओं में नशे की लत को लेकर उन्होंने कहा कि समाज में व्याप्त बुराइयों का भी संकल्प युवाओं को लेना होगा। इतनी उच्च शिक्षा ग्रहण करने के बाद बुराइयों को खुद से दूर नहीं रख सकते तो ऐसी शिक्षा की आवश्यकता नहीं। आगे कहा कि वीवी के रिसर्च का लाभ ग्रामीण क्षेत्रों को मिले, गांव वालों की समस्याओं का समाधान करने की हमें पहल हमेशा हो। राज्यपाल ने कहा कि इस देश को स्वस्थ महिलाओं की आवश्यकता है। वर्तमान में कैंसर के बढ़ते प्रकोप को देखते हुए यह भी जरूरी हो गया है कि हर महिला अपनी बेटी को कैंसर रोधी वैक्सीन जरूर लगवाएं। इसमें दो तीन हजार का खर्च जरूर है, पर पतियों और भाइयों से उपहार में साड़ी व अन्य सामानों की जगह वैक्सीन लगवाने को जरूर कहें। बीमारी के बाद लाखों रुपए खर्च करने के बजाय वैक्सीन लगवाना बेहतर विकल्प है। ऐसी ताज़ा खबरों के लिए बने रहे Bharat Media के साथ।